Good morning students, myself Rukhsar Azhar from the MARIAM HIGHER SECONDARY SCHOOL. Okay, so students हम जो है चैप्टर कर रहे थे ऑपरेटिंग कंप्यूटर का और स्टेप कैसे स्विच करते हैं और कंप्यूटर को ऑन एंड ऑफ। हमने फोर स्टेप्स फॉलो करने के बाद जब हम स्क्रीन पे देखते हैं हमारे स्मॉल पिक्चर्स, उस स्क्रीन को हम डेस्कटॉप बोलते हैं। तो ये हमारा डेस्कटॉप है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एरो दिया गया है आपको डेस्कटॉप पे, ये आपको समझाया गया है। तो अब जो भी इसमें स्मॉल पिक्चर्स अपीयर्स हुई हैं डेस्कटॉप पे, अब हम उसको देखते हैं कि यहाँ पे फोर पॉइंट्स दिए गए हैं। The graphical symbols are known as icons. जो हमें ग्राफिकल सिंबल्स देता है, जैसे यहाँ पे दिया गया है, एक आपको पिक्चर्स में दिखाया गया है ग्राफिकल सिंबल्स, उसे हम क्या कहते हैं, आइकन्स बोलते हैं। जो ये डेस्कटॉप पे हमें ईज़िली से मिल जाता है, जब हम अपना कंप्यूटर या स्क्रीन हमारी ऑन हो जाएगी मॉनिटर पे, तो ये आइकन्स हमारे जो है उस पे स्क्रीन पे शो होगा। उसके बाद जो है entire area with icons on it known as desktop. जब ये पूरा एंटायर एरिया, स्क्रीन एरिया जो है हमारा मॉनिटर में विद आइकन्स भी है जिसमें, उसे हम डेस्कटॉप बोलते हैं। ये वाला एरिया को हम डेस्कटॉप बोलेंगे। जो long bar at the bottom is known as task, जो नीचे वाला यहाँ पे, यहाँ पे जो भी पिक्चर्स या जो भी हमें शो होंगी डेट वगैरह, वो हम उसे हम क्या कहते हैं, टास्क बार बोलते हैं। और जो टास्क बार बटन होता है, यहाँ पे एक बटन होगा टास्क बार बटन, उसे हम टास्क बार, ये जो पूरी लाइन है या इस पे यहाँ पे एक बटन है, इसे हम स्टार्ट बटन बोलते हैं। यहाँ से जाके हम जो भी लॉन्ग डिस्क्रिप्शंस में हमारे जिसमें भी वर्क करना होगा, जिसमें ऐप्स जाने होंगे, ऑल प्रोग्राम्स पे जाना होगा, तो वो हम काम किस में जाएँगे, स्टार्ट बटन में जाएँगे। ओके, तो स्टार्ट बटन जो है, start button is a small button present on the left of task bar. Okay, आपको मैंने यहाँ दिखाया था, जब हम यहाँ पे जाएँगे स्टार्ट करेंगे बटन, आप जब स्टूडेंट्स प्रैक्टिकली भी देखेंगे तो प्रैक्टिकली भी करेंगे तो आपको और भी ज़्यादा अंडरस्टैंड होगा। आप देख सकते हैं स्टार्ट बटन जो है small button present on the left of task bar, जो मैंने आपको दिखाया। जब हम इसको स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से ये स्टार्ट होगा और ये सारी फाइल्स जो है पूरी आ जाएगी। Okay, on clicking start button start menu is displayed. जाहिर सी बात है, जब हमने इस पर क्लिक किया, अपने माउस से क्लिक किया, तो जितना भी मेन्यू होगा, जितना भी फाइल, जो भी ऑल प्रोग्राम्स होंगे, वो हमारी स्क्रीन पे पूरा पूरा क्लियरली मॉनिटर में डिस्प्ले हो जाएँगे, आ जाएँगे। उसके बाद this menu contains many options like all program, search box, shut down extra. ये जो, जो भी मेन्यू होंगे उसमें बहुत सारे ऑप्शंस होंगे। ऑल प्रोग्राम्स, हम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं जो हमें नहीं मिल रहा है, फाउंड नहीं हो रहा है ईजी से। शट डाउन बंद भी कर सकते हैं। ऑप्शन है एक्स्ट्रा, ये सब जो है एक मेन्यू में हमें एक मेन्यू की तरह पूरे ऑप्शंस में हमें शो होगा। जैसे कि ऑल प्रोग्राम्स, ऑल प्रोग्राम्स का it displays a list of some commonly used programs, we can change this list. Okay, ये जैसे ऑल प्रोग्राम।